हलो दोस्तो, मैं पशान, आप सभी का अपने योटूब चैनल एक्वीटी टू कमेंटी में स्वागत करता हूँ तो आज हम इस वीडियो में बात करें जा रहे हैं कि कैसे आप आसान तरीके से सबसे दिखत हैं कि हम मोमेंटम स्टॉक्स को फाइन करते हैं उसमें अगर मोमेंटम नहीं आया तो आप कितना भी अच्छा ट्वेडिंग सेटप तयार कर लो वो आपको प्रॉफिट बना के नहीं देने बाला है इसलिए सबसे important काम होता है momentum stocks को find करना अगर आप सही stocks को find कर लिए जिसमें momentum है तो आपका 40-50% का काम होई हो गया बस आप अपना trading setup तयार कीजिए trading opportunity find कीजिए फिर आपको उस stocks से जो difficult काम है वही मैं आपको इस वीडियो मताना जा रहा हूँ कि कैसे आप आसान तरीके से difficult काम क कर सकते है momentum stocks को find कर सकते हैं तो चली देखते हैं कि कैसे momentum stocks को find करेंगे तो यहाँ पर आप दो आसान तरीके से momentum stocks को identify कर सकते हैं कैसे चली देखते हैं तो सबसे पहले यहां पे आपको क्या find करना सबसे पहले आपको find करना increasing price यह निए आपका price increase होना चाहिए उसके साथ-साथ आपका volume भी increase होना चाहिए अगर price के साथ-साथ आपका volume भी increase हो रहा है तो काफ भी हद तक यह आपको momentum stocks है इस stocks में हमें momentum देखने को मिलेगा फिर आप उसी momentum पे write करते हुए अपने trade को profitable बना सकते हैं दूसरा क्या हमें find करना दूसरा हमें help लेना परेगा moving average का जहांपे हम exponential moving average यूज करेंगे 20 days का तो price आपका either 20 day moving average 20 day exponential moving average को support लेना चाहिए या फिर इसको resistance लेना चाहिए तो इनी दो criteria को इनी दो point को follow करते हुए हम आसान तरीके से momentum stocks को find कर लेंगे कैसे find कर लेंगे चली चार्ट पे चलके इसको समझने की कोसिस करते हैं यहाँ पे हम चार्ट पे आगे और यह चार्ट देख सकते हैं किसका है अधान एपोर्ट का चार्ट है डेली चार्ट है यहाँ पे हम इस्तमाल कर रहे हैं या नि आप इसका इस्तमाल intraday trading में नहीं कर सकते हैं हमें momentum stocks find करना है तो हम इसका इस्तमाल positional trading या फिर swing trading में कर सकते हैं जहाँ पे हमें इसके momentum से थोड़ा बहुत profit मिलता हुआ देखेगा या फिर आप इसका इस्तमाल options trading में भी कर सकते हैं अगर आप options trading one week के लिए करते हैं या फिर one month के लिए करते हैं या फिर futures trading अगर आप कर रहे हैं तो उसमें भी इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं तो चलिए यह देखते हैं कि हम momentum stocks को कैसे find करें, उससे पहले मैं आपको बदा देना चाहूँगा, कि नीची हमने volume को add किया है, और यहाँ पे हमने add किया है 20 day EMA, यानि exponential moving average को, बस यही दो indicator का हम इस्तमाल करने जा रहे हैं, जिसके बारे में आपको already idea होगा ही, बस इसको हमें simply follow करना, अब हमें इसका इस्तमाल कैसे करना, सबसे पहले आपको देखना है, 20 day EMA को हमें क्या मानना है, price इसको either support के रूप में tweet करें, या फिर resistance के रूप में tweet करें, और price आपका उपर जाना चाहिए, या फिर नीची आना चाहिए, और वहाँ पे volume के तरफ से support मिलना चाहिए, अगर price उपर जा रहा तो positive volume हमें increase दिखना चाहिए, और नीचे आ रहा तो negative volume हमें increase दिखना चाहिए, तब हम इसे stocks को momentum stocks मानेंगे, और उसमें हम tweet कर सकते हैं, तो अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम यहीं से सुरुवात करते हैं, March 2022 के यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं, अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हुआ है, पहले यह जो आपका 20 day exponential moving है बेजे, वो आपका resistance के रूप में काम कर रहा था, अब यहाँ पे क्या किया, इसको break करके ऊपर निकला है, तो यहाँ पे हमें कोई tweet नहीं लेना ब्रेक करने पे, हमें कब tweet लेना, जब दुबारा इसको retest करेगा, तब हम यहाँ पे tweet लेंगे, यह जो moving average है, अगर इसको break करके ऊपर निकला है, तो हम check करेंगे, क्या यहाँ पे volume के तरफ से support मिलवा है और नहीं मिलवा है, जब price उपर जा रहा है, तो यहाँ पे देखें, price इसको break करके ऊपर निकला, price आपका उपर जा रहा है, अब यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे, इसके साथ-साथ volume भी increase हो रहा है, य entry लेने के लिए हम 20 day EMA, यानि exponential moving, अब इसका help लेंगे, अब इसका help हम कैसे लेंगे, अब हम wait करेंगे, कब इसको rate test करता, देखेंगे, इसको break करके ऊपर निकला है, और यहाँ पे इसको rate test कर रहा है, यहाँ यह candle rate test किया, जो candle rate test किया, उसके high को marker लेंगे, अब जैसे price उस आप पर हम target price की बात करें, तो first target price हमारा यह हो जाएगा, second target price हमारा यह हो जाएगा, previous swing high के basis पर अपना target price set कर सकते हैं, उसके बाद देखेंगे, price आपका all the way, यहाँ पर हमने जो entry लिया है, हम exact level भी find कर लेते हैं, हम किस level पर entry लिया है, लगबग हम 740 करीब यहाँ पर हमने entry लिया है, 740 करीब entry लिया है, और हमारा SL बन रहा है, SL की अगर हम बात कर ले, तो 725 आप ले सकते हैं, जो SL हमारा बन रहा हो, 725 के करीब बन रहा है, यहनि, just हमारा कितना बन रहा, 15 point का SL बन रहा है, और अगर हम target price की बात करें, तो यहाँ पर अगर हम target price देखेंगे, तो लगबग आपका 840 करीब हमारा target price बन रहा है, तो लगबग 100 point के करीब हमारा target price बन रहा है, और SL just 15 point का है, अगर हम इस target के लियाज से भी देखें, जो हमारा first target price है, यहाँ भी लगबग 790 का बन रहा है, यहाँ यहाँ भी 50 point का हमारा target बन रहा है, और 15 point का मेरा SL बन रहा है तो दोनों लियास हैं, जो मैं आपको last में चेक करने बोलता हूँ, risk कितना है और हमें reward कितना मिलबा है, वो काफी हता हमारे favor में, तो इस तरीके हैं से हम आसानी से volume चेक किया, price चेक किया, momentum stocks मिला, हमने EMA के basis पे जब इसको retest किया, entry find किया, उसके बाद risk reward चेक किया, सारा कु profit बना सकते हैं, इस upside momentum से हम profit बना सकते हैं, यहाँ पर हमने काफी आसानी से momentum stocks को find कर लिया, आप यहाँ पर जाओ तो swing trading कर लो, FNO में trading कर लो, या फिर आप positional trade भी, ले सकते हैं, जो भी trade आपको लेना है, वो ले सकते हैं, यहाँ पर आपको सिर्फ और से daily chart का इस्तमाल करना आप अगर थोड़ा बहुत नीचे जाना चाहते हैं, तो minimum आप hourly chart में जा सकते हैं, वन hour से चार्ट से नीचे नहीं जाना है, उसके बाद यहाँ पर आगे भी आप इसको follow करते हुए चल सकते हो, अब देखिए, price यहाँ से उपर आया है, और यहाँ से क्या किया है, वापस स जब यह इसी 20-day exponential moving आप इसको दुबारा retrist करेगा, तो हम int भी लेगे, उससे पहले price नीचे जा रहा है, यहाँ पर हम देखेंगे कि से लर्च वाला volume है या नहीं, volume के तरफ से support मिलवा है कि नहीं मिलवा है, यहाँ पर आप देखेंगे, तो volume भी अच्छा खासा increase कर रहा दिख रहा है, जो average volume है, उससे कई जादा हमें negative volume दिख रहा है, मतलब volume के तरफ से price को support मिलवा, मतलब यहाँ पर भी volume और price तोनों एक दूसरे को support करता हुआ दिख रहा है, तो यहाँ पर अपना trading opportunity फाइन करेंगे, जो कि हमें मिलेगा 20-day exponential moving average से, तो यह यहाँ पर वापस स इसको touch किया, तो हम इसके lowest point को mark कर लेंगे, और जैसे lowest point को break करके नीचे जाएगा, यहाँ पर हम क्या लेंगे, interview लेंगे, और यह interview किस तरफ होगा, यह interview होगा sell side की तरफ, और यहाँ पर हम सबसे first इस target price के लिए आसानी से जा सकते हैं, और SL की बात करें, तो SL है हमारा करके trade ले सकते हैं, आप यहाँ पर momentum stocks को fine कर सकते हैं, किसका momentum नीचे side की तरफ है, या फिर उपर side की तरफ है, momentum उपर side की तरफ है, तो buy करके profit बना सकते हैं, momentum नीचे side की तरफ है, तो हम sell करके profit बना सकते हैं, जो sell करना होगा वो, आपको futures में करना होगा, या फिर options में करना होगा और अधानी पोर्ट फैलो में अबलेबल है जो इस टॉक्त सब्सक्राइब शाप सब्सक्राइबंक करने के ज्यादा को यहां पर करना है और उसकी बाद आप यहां पर एक और एकडामबल लेख सकते हैं फिर प्राइस आपका उपर जा रहा और यहां पर आपका 20-day मतलब दो हमारा जो point था वो satisfy हो गया, अब हमें यहाँ पर entry point find करना है, अब यहाँ पर देखिए, price उपर चलते चलवा है, हमें entry point नहीं मिलवा, तो यहाँ पर हम जल्दवाजी करके, इसी के बीच में entry करने की कोशिस नहीं करेंगे, हम अपने point पर stick रहेंगे, अगर नहीं opportunity म हाई को mark कर लेंगे, इसके उपर निकलेगा, तो यहाँ पर हम अपना entry लेंगे, तो entry करने का हमें मौका मिला है, तो हमने यहाँ पर entry लिया और यह जो point है, यह green candle का lowest point है, मेरा SL की रूप में काम करेगा, यानि तो आप यहाँ पर entry ले सकते हैं, इसको भी यहाँ पर touch किया ह और हम यहाँ पर भी entry ले सकते हैं, तो दोनों में से जो भी आप entry को identify कर पारें, वहाँ पर आपको entry ले लेना है, और यहाँ पर भी SL की बात करें, तो हमारा SL होगा, यह point होगा, और entry हम इस particular level पर ले सकते हैं, इस candle के high को break करके ऊपर निकलेगा तो, तो दो जगह यहाँ प यहाँ पर momentum stocks को identify कर सकते हैं, momentum किस तरफ है, momentum जो change हो रहा है, वो भी हम आसानी से identify कर सकते हैं, और उसके basis पर trade ले सकते हैं, और यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे, तो negative volume आपका increase कर रहा है, यानि volume के तरफ से इसको भी continuous support मिलता हुआ दिख रहा है, यहाँ पर हम एक और example देखते हैं, और उसके ज़रे हम इसको और समझने की courses करते हैं, उससे पहले यहाँ मैं आपको एक और चीज़ बतना चाहूंगा, कि अगर आपको यहाँ पर technical analysis, candlestick के बारे में, या फिर future options के बारे में, details से study करना, तो उसके उपर हमने detail course बना रखा है, आप हमारा mobile app equity community को download कर सकते हैं, play store से, और वहाँ पे आपको हमारा different types of courses देख जाएंगे, उसको आप enroll कर सकते हैं, उसको आप purchase कर सकते हो, और वो सब सीखने के बाद, आप खुद से independent trader बन सकते हो, आप खुद से अपने लिए trading strategy form कर सकते हो, feature options देख लोगे, तो आप खुद से feature options में trading decisions ले सकत नहीं परेगी, तो आप हमारे mobile app को download करके एक बाज और course को watch किजिए, उसमें सारा content आपको दिख जाएगा, क्या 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 वहाँ पर हमने explain किया है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हम दूसरे example के उपर बात करते हैं, यहाँ पर हमने दूसरा example लिया है, वो हमने उपर वीडियो बना के आपको update कर लेंगे, लेकिन तब तक आपको manually identify करना होगा, आप अपने watch list में जो भी stocks रखते हैं, उसको आप market close होने के बाद आप देख सकते हैं, उसको analyze कर सकते हैं, और अगर कोई criteria को follow करता है, तो उसको अपने next day के watch list में डाल सकते हैं, तो जितना आप stocks को analyze करेंगे, उतना ज़्यादा आपके लिए benefit होने वाला है, तो आपको analyze करना परेगा stocks को, कई-कई बार हमें 100-100 stocks को analyze करना पड़ता है, next day trade setup तयार करने के लिए, तो आपको analyze करना परेगा, और वहां से आपको बहुत सारे कुछ सीखने को मिलेगे, कि stocks में momentum किस अब यहां पर देखिए, यहां पर यहां पर यह जो 20-day exponential moving average है, कि हमारे लिए क्या काम कर रहा था, रेष्टेन्स के रूप में काम कर रहा था, price इसको break करके ऊपर निकला है, अब यहां पर जब price ऊपर जा रहा है, क्या volume की तरफ सपोर्ट मिलवा देख सकते हैं, positive volume हमें ज gap होने के chances भी कम दिखते हैं, तो यहां पर हम क्या find करेंगे, हम find करेंगे कि 20-day EMA को दोवारा retaste कब करेगा, तो यह upside जाने की momentum में, retaste आपको यहां पर देखने को मिला है, तो इस candle के high को mark कर लेंगे, जैसे ही price इस candle का high को break करके ऊपर निकलेगा, यहां पर हम बाइसर की त आएगा, तो इस तरीके से हम अपने profit को आसानी से book कर सकते हैं, और यहां पर हम चाहते हो, यहीं पर अपना profit book करके निकल सकते, यहां पर निकल सकते, यहां पर आप इस target price के लिए भी जा सकते, उसे पहले price नीची आ है, लेकिन आपके SL को hit नहीं किया है, तो इस तरीके से आप momentum stocks को find करके वहां पर अपने लिए trading opportunity find कर सकते हैं, ज्यादा कोई complications नहीं है, simple है, हमें दो चीज को ध्यान देना है, volume price को देखना है, एक दूसरे को support करें, फिर price exponential moving average को break करके उपर निकले, जो कि 20 days वाला है, और फिर जब उसको retest करेगा, तो वहां पर हम अपना entry point find कर था, negative volume देखना चाहिए, यहां पर हमें positive volume देखने को मिलवा, इसलिए हम इसके basis पर trade setup अपना नहीं देखेंगे, यहां पर अपना trading opportunity find नहीं करेंगे, और यहां पर जब इसको retest किया है, तो retest करने के साथ ही इसको break करके उपर निकल गिया है, यहां पर जो resistance level बना है, इस resistance level को respect नहीं किया, तो जब भी कोई support level बनता है, उसको respect करना जवरी है, अगर उसको respect नहीं किया है, तो हम tweet नहीं लेंगे, इसलिए हम candle के closing का wait करते हैं, अब उसकी बाद देखिए, वापस यहां पर price नीचे side की तरफ गिरा है, और इसको break करके नीचे आ गिया, अब यहां प box आपका F&O में available है, तो यहां पर F&O में cell side की तरफ positions ले सकते हैं, अब यहां पर हमें देखना है, कि वापस से 20 day exponential moving average को touch करें, लेकिन as a resistance की रूप में इसको respect करें, इसको break करके उपर नहीं निकलना है, candle closing इसको उपर नहीं देना चाहिए, यहां पर देखिए, candle इसको break कर mark कर लेंगे, यहां पर हम cell side की तरफ आसानी से entry ले सकते हैं, और जो ही highest point है, मेरा SL की रूप में काम करेंगा, और फिर हम इस target price के लिए definitely जा सकते हैं, और दूसरा target price ही हो जाएगा, दूसरे को hit नहीं किया, पहले को आसानी से hit कर दिया, SL छोटा सा target काफी भी गया, risk reward काफ यहां तक हमारे favor में है, तो यहां पर आप इस तरीके से momentum stocks को identify कर सकते हैं, और यहां पर आपको एक और सी check करना होगा, अगर risk मेरा increase हो रहा, और reward मेरा कम बन रहा, तो यहां पर हम finally सारा कुछ होने के बावजोद भी trading को avoid कर सकते हैं, जो भी आप tweet ले रहे हैं, चाहे मैं ब बता हूं किसी वीडियो में, तो आपको risk reward last में check करना ही करना, यह आपको final confirmation देगा, कि आपको trade लेना या नहीं लेना, उमीद करते हैं, यह जो simple सा strategy था, momentum stocks को find करने का, यह concept आपको समझ में आ गया होगा, इस से related अगर आपको कुछ भी doubt या फिर confusion हो, तो comment section पूछ सकते हैं आपको proper answer किया जाएगा, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, please वीडियो को like करके हमें encourage किजिए, channel को subscribe नहीं किया है, तो channel को subscribe भी किजिए, मिलते next video में, जैहिन